नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar Incredible I A S Academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो ना तो किसी एजुकेशनल मुद्दे पे बात करने वाला हूं और ना ही किसी मोटिवेशनल मुद्दे पे बात करने वाला हूं, क्योंकि आपको लग रहा होगा कोई आज मोटिवेशनल बातें होंगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आज जो मैं बात करने वाला हूं बहुत ही स्पेशल मुद्दा है और ये मुद्दा जो है एक बुक रिव्यू करना है। दोस्तों एक बात बता दूं कि मैं जब भी आपके पास में आता हूं तो बाय ऑनेस्टली हार्टली मैं ये कोशिश करता हूं कि जो भी मैं दूं ना विथ हंड्रेड परसेंट ऑनेस्टली दूं, जिससे कि आपकी लाइफ बेस्ट हो सके। कभी भी ऐसा करने की कोशिश नहीं करता हूं जिससे कि मेरी लाइफ बेस्ट हो जाए। ये ऐसा मेरा कभी कोई उद्देश्य नहीं हुआ है। जब स्टार्टिंग किए थे तब भी और आज जिस मुकाम पे खड़े हैं तब भी। ऐसे कंडीशन में कुछ ऐसी बुक होती है जिसको हमें आपको बताना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो उस बुक को नहीं जानते हैं, लेकिन बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो मुझ पे जो है ब्लाइंड फेथ करते हैं कि नहीं जो सुजीत सर बोलेंगे वही मैं करूंगा। तो ऐसे कंडीशन में हमारे पास में और ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है कि मैं जो भी बोलूं सोच समझ के और आपके सपने को जो आसानी से मिला दे आपको, मैं उसी चीज पे, उसी बातों पे, उसी मुद्दे पे बात करूं जिससे कि आपकी लाइफ बेस्ट हो सके। ऐसी कंडीशन में एक बुक की चर्चा करने जा रहा हूं। हालांकि बोर्ड पे देखते ही आपको समझ में आ गया होगा कि वाणी सीरीज की चर्चा करने की कोशिश करूंगा, परीक्षा वाणी सीरीज की। दोस्तों एक बात मैं बता दूं, जिस तरीके से पूरे इंडिया में लूसेंट हर स्टूडेंट के टेबल पे रखा होता है, पूरे इंडिया में घटना चक्र का पूर्वावलोकन हर स्टूडेंट के टेबल पे रखा होता है, वैसे ही अगर स्पेशली UP की मैं बात करूं तो UP का हर एक स्टूडेंट हर एक घर में जो भी आईएएस या पीसीएस की तैयारी करता है उसके टेबल पे परीक्षा वाणी का जो है सीरीज हंड्रेड परसेंट रखा होता है, हंड्रेड परसेंट। अलग बात है अदर जो भी हिंदी भाषा क्षेत्र है, जैसे आपका बिहार हो गया, उत्तराखंड हो गया, झारखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, राजस्थान हो गया, इन सब बेल्ट में बहुत ऐसे बच्चे हैं जो अभी भी परीक्षा वाणी के बारे में नहीं जानते हैं कि कितना बड़ा जो है ये गेम चेंजर बुक है। लेकिन जो बिहार स्पेशली UP पीसीएस में भी बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो नहीं जानते हो, तो अगर इस बुक को आप नहीं पढ़े तो वाकई में आपने समझो कि कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गलती कर दी है। आप ट्यूशन पढ़ो या ना पढ़ो, किसी का गाइडलाइन हो या ना हो, अगर ये सीरीज की बुक आपके पास में है ना तो मान के चलो कि सिक्योर सक्सेस है, एकदम सिक्योर सक्सेस है। कोई हवाबाजी नहीं बात कर रहा हूं, रियली बता रहा हूं। अब इस बुक को थोड़ा सा आपको मैं दिखा दूं पहले, ये यही बुक है, हिस्ट्री का है, इसमें सारा सीरीज आता है। अगर देखिएगा तो history, polity, geography, economy, general science सब कुछ आता है इसी के अंदर। लेकिन आज जो चर्चा करने वाला हूं हिस्ट्री का, सारा बुक ऑलरेडी बहुत अच्छी है इसकी सारी सीरीज के, लेकिन चर्चा करूंगा आज हिस्ट्री का ही।
इस बुक के लेने के पीछे क्या वजह है? एक तो वजह भी तो होनी चाहिए कि सर आप हमें बुक खरीदा रहे हो, दस पांच रुपए की तो होती नहीं है। सबसे बड़ी बात है पैसे से भी अगर थोड़ा सा ऊपर जाके सुजीत सर मैं बोलने की कोशिश करूं तो इंपॉर्टेंट होता टाइम का, और कहीं ना कहीं कुछ ऐसी बुक मत बता दो जिससे क्या हमारा टाइम को किल कर दे। मैं कभी ऐसी बात नहीं करूंगा आपसे, नहीं बनाऊंगा वो कबूल है, लेकिन जो भी बात करूंगा आपके टाइम को सेव कर दे, आपको सेफ जोन में कर दे सक्सेस का, लेकिन कभी भी टाइम आपका किल कर दे वो बात मैं कभी करने आपके पास नहीं आता हूं। आपको बस इसके अंदर जो है ना ये बिलीफ बताना होगा अपने माइंड को, फिर आपका सारा खेल सही होगा और सक्सेसफुल होगा। ये बुक की क्या खासियत है थोड़ा सा मैंने यहां पे चर्चा किया हूं, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि ये साधारण भाषा में लिखी गई है। इस बुक का अभी अंदर भी बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा इसको देख लीजिए। साधारण भाषा में लिखी गई कि कोई भी कभी भी किसी भी टाइम में आसानी से पढ़ सकता। बहुत ऐसी बुक होती है जिसका फिक्स है मॉर्निंग के टाइम ही पढ़िए तो मजा आने वाला, इवनिंग में पढ़िएगा नींद आने वाला, रात में तो समझ में नहीं आने वाली है। सही बात बोल रहा हूं, लेकिन इस बुक की सबसे बड़ी खासियत है कि जिस वक्त आप पढ़ने बैठो उस वक्त इतना मजा देता है जो मैं बता नहीं सकता हूं। कैसे, अभी इसके अंदर ले जाके भी बताऊंगा। तो सबसे बड़ी बात है कि साधारण भाषा में लिखी हुई है, यानी कि कोई भी स्टूडेंट इसको पढ़ सकता है किसी के सहारे। बहुत ऐसी बुक होती है जब तक आपका कोई गाइडलाइन करने वाला नहीं हो, जब तक कोई टीचर ना हो, तब तक वो बुक कभी भी आप नहीं पढ़ सकते हैं। ये आप भी अच्छे तरीके से जानते हैं। लेकिन ये ऐसा एक बुक है जो किसी की गाइडलाइन की जरूरत नहीं है, ये पूरे तरीके से जो है आपके पैटर्न पे उतरती है, आपके एग्जाम के पैटर्न पे खड़े उतर पाती है। दूसरी बात है कि ये सिलेबस के अनुकूल अनुसार इसमें फैक्ट है। बहुत ऐसी हिस्ट्री जो होती है फैक्चुअल होती है, बहुत सारे फैक्ट बहुत सारी बुक में दी हुई थी, लेकिन इस बुक की ये खासियत है जो आयोग आपको सिलेबस दिया है, चाहे यूपीपीसीएस का हो, bpsc का हो, झारखंड का हो, छत्तीसगढ़ का हो, mppsc का हो, सारे का सिलेबस के अनुसार से ही इसमें अकॉर्डिंग टू पूरे के पूरे चैप्टर दिया हुआ है। एक भी इधर उधर की बातें नहीं, उतना ही जिसमें आसानी से आप सक्सेस को आसानी से अचीव कर सकते हो। तो खासियत ये भी एक है इसमें। तीसरा है विगत वर्षों के प्रश्नों का समावेश है, जो पिछले साल में पूछे गए क्वेश्चन है उसको भी इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। और खास करके जो भी इसमें बताया गया है हर पेज एक दो पेज के बाद में समअप करके एक कॉलम बना दिया गया है, उसी कॉलम में पूरा फैक्ट को डाल दिया गया है, जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि जब रिवीजन करने लगे बुक तो आसानी से इसको कवर कर सके। कैसे, अभी दिखाता हूं। उसके बाद लास्ट में जो है इसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न होता है और फाइनली जो है सिलेक्शन कर जाइएगा इस बुक को पढ़ने के बाद। कैसे, आइए थोड़ा सा देख लेते हैं इसके अंदर। ये पूरे NCERT के पैटर्न पे खड़े उतरता है। अब देखिए इसके अंदर जो है स्टार्टिंग जो होता है यूरोपीय कंपनियों के आगमन से स्टार्ट होता है, इसको भी पढ़ना जरूरी है। मुगल साम्राज्य का पतन कैसे हुआ इसको भी जानना है। नवीन राज्यों का कैसे उदय होता है, जैसे दक्कन हुआ, भरतपुर हुआ, सिख राज हुआ, या फिर राजपूत हो गया, या फिर रुहेल हो गया, या मैसूर राज हो गया, अवध राज हुआ, कैसे आजाद होता उसके बारे में पढ़ना जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ भी छोड़ने की जरूरत नहीं है। उसके बाद मराठा राज संघ है, इसको भी पढ़ना है।
उसके बाद ब्रिटिश शासन के साथ में भारतीय अर्थव्यवस्था पर कैसे प्रभाव पड़ता है उसको भी जानना जरूरी है। इसके साथ में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, इसको भी पढ़ना होगा। भारत के संवैधानिक इतिहास क्या था उसको भी जानना है। उन्नीसवीं सदी का धार्मिक और सामाजिक आंदोलन है उसको भी अच्छे तरीके से दे दिया गया है, आसानी से आप पढ़ सकते हैं। आप देखिए, उसके साथ में निम्न जाति, जनजाति, मजदूर और किसान आंदोलन दिया गया है, इसको भी समझना है। और फाइनली जो है भारत के ब्रिटिश शासन की विरासत है इसको, और भारत के स्वतंत्रता संघर्ष जो है इसके बारे में पढ़ना। फिर जितने भी गवर्नर जनरल हुए, कौन से कार्य किनके टाइम में हुआ उनके बारे में थोड़ा सा जान लेना है। उसके बाद जो है लास्ट में वामपंथी आंदोलन, इसको समझ लेना। भारत के स्वतंत्र भारत की क्या उपलब्धियां थी उसको जान जाना है। उसके बाद समाप्त। मतलब एक भी चैप्टर आपकी जरूरत के हिसाब से एक्स्ट्रा नहीं दिया गया है कि मोटी किताब कर दो, ज्यादा कीमत स्टूडेंट से ले लो, ऐसा कुछ भी नहीं है। परीक्षा वाणी की यही खासियत है, सबसे बड़ी खासियत इनमें इस बुक में यही मुझे अच्छी लगती है, जो कि शिव कुमार ओझा सर के द्वारा लिखा गया है। बहुत अच्छी बुक है, आप इसको खरीदिए और अपने टेबल पे जरूर रखिए। अब थोड़ा सा आते हैं चैप्टर के अंदर, वो चीज दिखाते हैं। अब देखिए, जैसे यूरोपीय कंपनियों का आगमन आपने पढ़ा, पढ़ लिया, पढ़ने के बाद में एक कॉलम दे दिया गया परीक्षा की दृष्टि से। इसी पेज में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो परीक्षा की दृष्टि से कॉलम लगा के इसके अंदर डाल दिया गया, ताकि आपको ना तो नोट्स बनाना पड़े और ना रिवीजन करने वक्त इसके अंदर भेजे में प्रॉब्लम क्रिएट हो। इसके लिए साइड में कॉलम दे दिया गया। कितनी खूबसूरती की बात है। अलग बात है आपको पता अभी तक नहीं है क्योंकि बुक आपके पास में नहीं है और कोई बताने वाला नहीं है। आगे चलिए, आगे चलने के बाद फिर से देखिए, पूरा परीक्षा की दृष्टि से सब जगह पे एक एक पेज पे आपको कॉलम बना के दे दिया जाता है। साथ साथ में जो है सबसे खासियत इसमें है कि डायग्राम दे दिया गया है, पूरे तरीके से मैपिंग कर दिया गया है और मैपिंग के थ्रू जो है ज्यादा कॉन्सेप्ट अंदर, डाटा अंदर चला जाता विदाउट कंफ्यूजन। इस चीज को आप भी मानते हैं। तो ये बुक अगर ओवरऑल देखा जाए तो बड़ी अच्छी है। देखिए सब जगह मैप है और इसकी जो खासियत है, जब लास्ट इसका आएगा तो इसकी थोड़ी सी आपको मैं दिखा दूं। हाँ देखिए, जब समाप्त हो गया इस चैप्टर, उसके बाद जो है ऑब्जेक्टिव पूरा क्वेश्चन भरा हुआ है कि आपने अगर जो पढ़ा है ऑब्जेक्टिव में इसको सॉल्व करके दिखाइए कितना सही हो पा रहा है। तो ये बहुत अच्छी बुक है। अगर मेरे हिसाब से अगर कहा जाए तो जिस तरीके से लूसेंट आप अपने टेबल पे रखते हैं, आपका एक फर्ज बनता, आपका एक धर्म बनता है, अगर सक्सेस को अपने करीब लाना चाहते हैं तो परीक्षा वाणी का टोटल सीरीज लीजिए। एक यही नहीं, हिस्ट्री तो मैं बताया हूं, आप इसका पॉलिटी लीजिए, इसका ज्योग्राफी लीजिए, इसका जनरल साइंस लीजिए, इसका इकोनॉमी लीजिए, लेकिन लीजिए सारी सीरीज को और अपने टेबल पे रखिए, आप सक्सेस जरूर कर जाइएगा, ये मैं आपसे वादा करता हूं। अगर अच्छे तरीके से इस सीरीज को आप पढ़ लिए तो उसके बाद आपको कहीं किसी से कोई सजेशन लेने की कोई जरूरत नहीं होगी। उसके बाद फिर पूर्वावलोकन लगाइए, फिर लूसेंट लगाइए, काम आपका बन गया, आसानी से कर सकते हैं। आज भी अगर UP में चले जाइए, किसी भी स्टूडेंट प्रयागराज चले जाइए या फिर दिल्ली मुखर्जी नगर चले जाइए, हर के टेबल पे ये बुक है, हर की टेबल पे आप जाके देख सकते हैं। अलग बात है आपके टेबल पे नहीं है, नहीं है तो जितना जल्दी हो सके अपने टेबल पे जरूर लाइए।
मैं आपसे आग्रह करूंगा कि ये बुक, इसकी पूरी सीरीज आप लेके आइए। हाँ, अब थोड़ा सा लगेगा कि सर इस तरीके से इतना रिजिड होके बात करना, क्या सर इसमें कुछ आपका कोलैबोरेशन भी है? कुछ भी नहीं है कोलैबोरेशन, सच्ची बता रहा हूं। और अगर कोलैबोरेशन रहेगा भी ना, अगर कभी कहा जाएगा कि सर आपको इतना दिया जाएगा आप रिव्यू भी कर दीजिए, फिर भी मैं नहीं करूंगा, क्योंकि मैं हमेशा आपकी परवाह करता हूं, आपकी सक्सेस की परवाह करता हूं। इंपॉर्टेंट हमारी पैसों से नहीं है, इंपॉर्टेंट आपकी सक्सेस से है। अगर आप सक्सेस नहीं किए तो हमारा घर भर भी गया तो कौन सी खुशी हमें मिली? क्योंकि खुशी हमेशा कभी कभी ना आपको जब मिलेगी ना तो वो खुशी का अंदाजा ठिकाना नहीं है। जब भी कोई स्टूडेंट पता चलता है कि हाँ एस डी एम बन गए सर, बड़ा आपकी दुआ रही, बड़ी आपकी कृपा रही, आप ना होते तो ना होते, तो इस खुशी का जो ठिकाना है ना रुपये से कभी किया नहीं जा सकता है, दौलत से कभी नहीं किया जा सकता है। और ये सच है, आपको लग रहा होगा बनावटी तो वो आपकी प्रॉब्लम है, मेरी प्रॉब्लम नहीं है। मेरी जो है, मैं सामने हूं, किताब खुली हुई, आप पढ़ सकते हो तो आप पढ़ लो, नहीं पढ़ सकते हो तो मैं क्या कर सकता हूं, आपको पढ़ना ही नहीं आया। इसीलिए जाते जाते मैं जरूर कहूंगा कि इस सीरीज को जरूर जो है आप खरीदने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट कौन सी बुक का रिव्यू करना करवाना चाहते हैं आप, हमें जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और फिर किसी उसी वीडियो के साथ मैं आपके साथ में आ जाऊंगा। Thank you, नमस्कार।